तो आज सुबह मैं जैसे ही उठा, मुझे पता चला कि premiere pro का 2024 वाला वर्जन आ चुका है। तो मैंने तुरंत कंप्यूटर चालू किया और इस वर्जन को डाउनलोड करने लगा। बट अनफॉर्चुनेटली ये वर्जन मुझसे डाउनलोड नहीं हो पाया। पता नहीं पीसी की दिक्कत थी या सॉफ्टवेयर की, पता नहीं क्यों, लेकिन ये डाउनलोड नहीं हो पाया। तो मैंने सोचा तुम्हारे लिए एक वीडियो बननी चाहिए जहां पर मैं सारे के सारे इंपॉर्टेंट फैक्टर और इंपॉर्टेंट अपडेट्स को हाईलाइट करूँ इस वीडियो में। तो जो सबसे पहला अपडेट आता है वो है पॉजेस डिलीट करने का। अब पॉजेस डिलीट करने से मेरा मतलब है कि हम जो भी वीडियो बनाते हैं उसमें जब हम सबटाइटल ऐड करते हैं, उस सबटाइटल को ऐड करने के बाद हमारे पास ऐसे पार्ट्स आ जाते हैं जहां पर तीन चार डॉट बने रहते हैं और उन पार्ट्स का मतलब होता है कि यहाँ पर सब्जेक्ट ने पॉज लिया है। अब पहले तो हम ये नहीं कर सकते थे, बट इस नए वर्जन में हमारे पास ऑप्शन आ जाता है जहां पर उन सारे के सारे पॉजेस को हम एक बार में सिलेक्ट कर सकते हैं एंड एक ही साथ उन सबको डिलीट कर सकते हैं। साथ ही साथ आप जिस वर्ड पर क्लिक करोगे वो पार्ट को हाईलाइट कर देगा वो, एंड आप चाहो तो उस पार्ट को डिलीट कर सकते हो उस सबटाइटल को डिलीट करके। तो बेसिकली आप सबटाइटल से भी डिलीट कर सकते हो और टाइमलाइन से भी डिलीट कर सकते हो। तो ये काफी अच्छा फीचर लगा मुझे। अब दूसरा जो अपडेट आता है वो है इमोजीज के बारे में। हम सब जानते हैं कि premiere pro में हम कभी भी इंपोर्ट कर ही नहीं पाते किसी भी इमोजी को, एंड टेक्स्ट में तो भूल ही जाओ कि कभी होने भी वाला है। हाँ, हम इमोजी की इमेज अपलोड कर सकते हैं बट हम टाइप करके इमोजी नहीं डाल सकते। तो इस नए वर्जन में हमें मिल जाता है सपोर्ट इमोजीज का। बट ये बात ध्यान रखना कि ये सपोर्ट सिर्फ और सिर्फ मैक के लिए बना है, विंडोज के लिए अभी तक नहीं आया है। तो आप विंडोज की मशीन में अब इमोजीज इंपोर्ट कर सकते हो और बेसिकली टाइप करके इमोजीज डाल सकते हो या एप्पल के कीबोर्ड से भी इमोजीज डाल सकते हो। एंड साथ ही साथ अगर आपके पास कोई ऑलरेडी प्रीसेट पड़ा हुआ है तो उस प्रीसेट से आप उन इमोजीज को भी एनिमेट कर सकते हो। अब तीसरा जो अपडेट आता है वो है ऑडियोज को एनहांस करने का। काफी टाइम से अगर हम देखें तो प्रीमियर में सारी की सारी बेसिक चीजें हमें मिलती है, एआई का इंटीग्रेशन उतना नहीं था। 2023 के वर्जन में हमने देखा एआई सबटाइटल बनाने का, एंड उसके बाद से कोई भी एआई का मेजर अपडेट premiere pro में तो बिल्कुल भी नहीं आया है। बट इस नए वर्जन में हमें ऑप्शन मिल जाता है हमारी ऑडियोज को अच्छी तरीके से एनहांस करने का, और वो भी एआई की हेल्प से। तो मान के चलो अगर मैंने गलती से कहीं गलत जगह से वीडियो रिकॉर्ड कर ली है एंड वहां पर बहुत ज्यादा नॉइस आ रही है या ऑडियो मेरी उतनी क्लियर नहीं है और वो सही हो भी नहीं पा रही, तो हम इस एनहांस स्पीच का बटन को यूज कर सकते हैं, जहां पर क्लिक करने के बाद ऑटोमेटिकली premiere pro हमारी ऑडियो को एआई से एनहांस कर देगा। एंड टू बी ऑनेस्ट मुझे इसका आउटपुट बहुत अच्छा लगा।
So here we're going to post tutorials on how to use. So here we're going to post tutorials on how to use.
अब चौथा जो अपडेट आता है वो है रिस्टोर मिसिंग ऑडियो। तुम्हारे जैसे मेरे जैसे हम सब वीडियोस को बनाते हैं एंड कभी-कभी हमसे कोई स्पेसिफिक शॉट की स्पेसिफिक ऑडियो डिलीट हो जाती है एंड उसे वापस लाने में हम जानते हैं कितनी मशक्कत लगती है। बट इस नए वर्जन के साथ हमें ऑप्शन मिल जाता है कीबोर्ड पे एक बटन दबा के उस आप स्पेसिफिक टाइम फ्रेम पर पहुंच जाओगे जहां पर वो ऑडियो थी एंड उसके बाद आप उसे ड्रैग एंड ड्रॉप करके अपनी टाइमलाइन में वापस इंपोर्ट कर सकते हो। तो ये काफी अच्छा अपडेट लगा मुझे, because हम जैसे एडिटर हम कभी कभार वीडियो बनाते हैं, ऑडियो डिलीट कर देते हैं एंड then उसको सेव कर देते हैं, बट एक बार वो प्रोजेक्ट बंद हो गया तब उसके बाद आप उसे अंडू भी नहीं कर सकते। खैर मेजर अपडेट्स की लिस्ट तो यहीं खत्म हो गई, लेकिन मैं एक और अपडेट के बारे में आपको बता देता हूँ। इस 2024 के वर्जन में हमें मिलता है एक नया स्पीच जनरेट करने का टूल। तुम लोग जैसे देखते होगे आजकल फेसलेस चैनल चल रहे हैं, तो उस फेसलेस चैनल में जो ऑडियोज को यूज किया जाता है वो जनरेट होती है किसी स्क्रिप्ट से, एंड अब आप प्रीमियर के अंदर ही उस स्क्रिप्ट को डिकोड कर सकते हो एंड उसको कन्वर्ट कर सकते हो एक एम यानी कि ऑडियो फाइल में। तो ये एक और मेरे को काफ़ी अच्छा अपडेट लगा जिसके बारे में कोई कह नहीं रहा है, बट ये भी एक प्रीमियर प्रो का मेजर अपडेट का पार्ट है। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट जो मैं चाहता था कि तुम्हें पता चले, बिकॉज फॉरेन के क्रिएटर्स तो इस बारे में वीडियो बनाते हैं, लेकिन मैंने किसी इंडियन क्रिएटर को इन नए फीचर्स को डिस्कस करते हुए नहीं देखा। तो मैंने सोचा तुम्हारे लिए एक वीडियो तो बननी चाहिए जहां पर तुम ईजिली समझ पाओ कि उनका मतलब क्या है, क्या फीचर किस काम आएगा। तो अगर तुम्हें ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करते हुए जाना एंड चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, बिकॉज ऐसी और अच्छी अच्छी वीडियोस मैं लाता रहूंगा। बाकी आज की इस इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए take care and always keep creating.